आज के इस video के अंदर हम इलेक्ट्रिकल के एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। हम जानेंगे कि अगर हम कभी हमारी motor को megger से टेस्ट करते हैं तो उस समय कितनी IR वैल्यू motor की आना जरूरी है। IR वैल्यू का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है दोस्तों insulation resistance. मतलब कि अगर आप कभी किसी motor को चेक करते हो तो उस समय आपकी जो motor है उस motor का minimum IR value insulation resistance कितना होना चाहिए, इसे हम जान लेंगे। और दोस्तों साथ ही में आपको मैं एक और बात बता दूं, इस video के अंदर मैं आपको ओनली थ्योरेटिकल आंसर नहीं देने वाला हूं, मैं आपको साथ में प्रैक्टिकल आंसर भी देने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों प्रैक्टिकल आंसर जानना आपका काफी ज्यादा जरूरी है। क्योंकि अगर आपसे कभी इंटरव्यू में पूछा जाता है इसके बारे में सवाल और आप थ्योरी के हिसाब से बोल देते हो कि motor का जो minimum IR वैल्यू है वह मिनिमम हमारी 10 मेगा ओम होनी चाहिए, तो उस समय इंटरव्यूअर आपसे रिपीट में और भी टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन कर सकता है। तो इसलिए आपको थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज भी होना चाहिए। तो दोस्तों इस सवाल के जवाब से पहले मैं आपको एक और सवाल का जवाब देना चाहता हूँ। कई सारे लोगों के मन में एक क्वेश्चन यह भी होता है कि जैसे कि हमारी motor 440 voltage पे चलती है, उसका नॉर्मल जो रेटेड voltage है वो 440 है, तो उस motor को चेक करने के लिए हमें कौन से megger का उपयोग करना चाहिए, मतलब कि हमारा जो megger है वह megger कितने DC voltage का होना चाहिए। तो उसका क्या जवाब है वो भी आपको सिर्फ इसी चार्ट से पता चल जाएगा। दोस्तों इसका सिंपल सा जवाब है, आप अधिकतर जो भी megger देखते हो वह megger हमारे DC voltage से insulation resistance को टेस्ट करता है। अब आपको देखना है कि आप जो megger लेके आए हो वह megger कितने DC voltage पर ऑपरेट होता है और उसी रेटिंग को ही देखकर आप आपके इक्विपमेंट के लिए अलग अलग megger को लाएंगे। जैसे कि दोस्तों आपका जो इक्विपमेंट है, जो AC से चलने वाला इक्विपमेंट है, अगर उसका ऑपरेटिंग voltage 100 वोल्ट से कम है तो उस समय आप उसी megger का उपयोग करोगे जो 100 से 250 DC voltage देता है। इसके अलावा अगर आपका जो उपकरण है वह 440 voltage से 550 voltage के बीच में है, मतलब कि हमारी जो अधिकतर 3 phase motor होती है, अगर आप उस motor को चेक करना चाहते हो तो उस समय आपको जो megger लाना है उसकी रेटिंग हमारी 500 से 1000 voltage के बीच में होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपका जो उपकरण है वो 2400 voltage पर ऑपरेट करता है तो उस समय आप 1000 से 2500 voltage के बीच का megger लाएंगे। और आखिरी के अंदर अगर आपका उपकरण 4000 से ऊपर के voltage पर काम करता है तो उस समय जो megger लाएंगे वो आप 1000 से 5000 voltage पर रन होने वाला या फिर इससे भी ज्यादा voltage पर रन होने वाले megger को लेके आएंगे। तो दोस्तों यह तो हमने मोटा मोटा जान लिया कि आखिरकार कौन से इक्विपमेंट के लिए हमें कितने DC voltage वाले megger को लेके आना है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कि अगर हम हमारे motor का insulation resistance test कर रहे हैं तो उस समय मिनिमम वैल्यू कितनी होनी चाहिए कि हम हमारी उस motor को यूज कर सके, उपयोग कर सके। तो दोस्तों इस सवाल का मैं आपको सबसे पहले थ्योरेटिकल आंसर देना चाहता हूं। यह जो आपको चार्ट दिख रहा है यह आई ट्रिपल ई एसोसिएशन के द्वारा दिया गया है। ये आई ट्रिपल ई एसोसिएशन क्या है? तो दोस्तों ये एक न्यूयॉर्क का एसोसिएशन है जिसके अंदर 4 लाख से अधिक सदस्य जुड़े हुए हैं। तो उसी एसोसिएशन के द्वारा एक minimum IR वैल्यू दी जा चुकी है कि अगर आप कभी भी किसी motor को उपयोग कर रहे हो, उसका megger test कर रहे हो, तो आपको इतना insulation resistance देखना होगा। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है अगर आपका जो उपकरण है वो 250 voltage पर रन होता है, जैसे कोई सिंगल फेज की motor हो गई, तो उस समय आप megger का यूज करोगे 500 voltage का उसे चेक करने के लिए, और जो minimum IR वैल्यू होनी चाहिए वो होनी चाहिए 25 मेगा ओम। अब यहाँ पर दोस्तों आप इस 25 मेगा ओम को बहुत ज्यादा समझ रहे होंगे, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ये एक थ्योरेटिकल आंसर है। अगर आप प्रैक्टिकल इंटरव्यू में आप ये जवाब दे दोगे तो हो सकता है वो आपसे रिपीट में बहुत टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन करे और आप चाहे सही भी जवाब दे रहे हो तो हो सकता है वो आपको रिजेक्ट भी कर दे। तो इसलिए अगर आप ये आंसर दे रहे हो तो साथ साथ आपको प्रैक्टिकल आंसर भी पता होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका जो उपकरण है उसकी voltage रेटिंग 600 voltage तक है तो उस समय जो megger की साइज रहेगी वो हजार voltage की रहेगी और आपका जो minimum IR value होनी चाहिए वो होनी चाहिए दोस्तों 100 मेगा ओम। इसके अलावा दोस्तों बाकी सारी रेटिंग जो है वो आप आगे देख सकते हो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। लेकिन अब मैं आपको थोड़ा प्रैक्टिकल आंसर बताने वाला हूं जो कि ज्यादातर हम हमारी इंडस्ट्री में प्रेफर करते हैं। दोस्तों देखिए आंसर सिंपल सा है, हम सभी को पता है कि हम इंडस्ट्री के अंदर ज्यादातर कौन सी motor को चेक करते हैं तो वो करते हैं हमारी 3 phase motor जो कि 440 voltage पर रन होती है। अब दोस्तों अगर आप प्रैक्टिकल इंडस्ट्री में जाकर देखोगे तो हम सभी इस motor के लिए क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं कि 2 मेगा ओम से ज्यादा अगर IR value आ रही है तो हम इस motor को चला लेंगे। ज्यादातर इंडस्ट्री में आप देखोगे कि प्रायोरिटी इस बात को लेकर रहती है कि हमारी जो मशीन है उसकी जल्दी जल्दी ट्रबल शूटिंग हो जाए, वो मशीन हमारी जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो जाए। तो इस बात को ध्यान में रखकर हम कई बार क्या करते हैं, कम IR value आने के बाद भी हमारी motor को रन कर देते हैं और motor हमारी जल भी जाती है। कई सारी इंडस्ट्री के अंदर आप देखोगे वो बोलते हैं कि अगर 1 मेगा ओम से ऊपर अगर रेटिंग आ रही है, ऊपर अगर ज्यादा रेटिंग आ रही है तो हम डायरेक्ट हमारी motor को चला लेंगे, हम, हमारी motor पूरी तरीके से सही है। और यह जो 1 मेगा ओम का आंसर बताया जाता है ये दोस्तों ऐसे हवा में बातें नहीं होती है। मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो अभी लिस्ट जारी करी गई है I triple E के द्वारा, यह अभी रिसेंट 5-10 साल पहले ही जारी करी गई है। इसके पहले एक और एसोसिएशन के द्वारा minimum IR value को डिस्क्राइब किया गया था, उसमें बताया था कि आपकी मिनिमम जो IR value होगी वो डिपेंड करेगी कि आपका जो लोड है, जो आपका उपकरण है, वह उपकरण कितने voltage पर रन हो रहा है। जैसे कि उदाहरण के लिए आपकी motor 440 voltage पर रन हो रही है, तो अगर आपको इसका minimum IR value निकालनी है तो उनके द्वारा आपको एक फॉर्मूला दिया गया था, वो था K V plus one is equal to जो भी आंसर आया उतने mega ohm minimum IR value होनी चाहिए। अगर मैं इस फॉर्मूले के अंदर इस voltage को पुट करूं तो मेरे को किलो वोल्ट में इसको voltage को कन्वर्ट करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, 440 डिवाइड बाय 1000 करना पड़ेगा। तो इसके बाद में मेरे पास में 3 जीरो है तो 3 जीरो के आगे पॉइंट आ जाएगा, तो ये हो गया हमारा 0.440। तो मैंने voltage को किलो voltage में कन्वर्ट कर लिया। अब मुझे क्या करना है, सिर्फ प्लस वन को ऐड करना है। तो मैं प्लस वन जैसे करूंगा तो मेरे पास जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा 1.44 मेगा ओम। तो दोस्तों अगर हम पुरानी रिसर्च और एसोसिएशन की बात माने तो उस केस में 440 voltage पर जो motor रन हो रही है उसका minimum IR value 1.44 mega ohm आना चाहिए। अब अगर इससे कम है तो हमें हमारी motor को चेक करना चाहिए, उसे रिपेयर की जरूरत है। लेकिन अगर इससे ज्यादा हमारा IR value आ रही है तो हम हमारी motor को यूज कर सकते हैं। और दोस्तों अभी के समय प्रैक्टिकली जो रूल को फॉलो किया जाता है वो इसी रूल को ही फॉलो किया जाता है। और इसी रूल को ही फॉलो करते हुए कई सारी इंडस्ट्री में बोलेंगे कि आपको 1 mega ohm minimum IR value होनी चाहिए। किसी इंडस्ट्री में हो सकता है कि 2 मेगा ओम वो आपको बोले। तो ये 1 मेगा ओम 2 मेगा ओम जो आया वो इसी से आया, क्योंकि यह जो वैल्यू आती है इस कैलकुलेशन से ये आती है हमारी 1.5 मेगा ओम के आसपास। तो इसलिए कुछ इंडस्ट्री में अगर ज्यादा नीड हो रही है, एकदम से हमारे मशीन को चलाना है, तो वो 1 मेगा ओम पे भी रिस्क लेकर motor को चला लेते हैं।
लेकिन कुछ इंडस्ट्री में 2 मेगा ओम को कंसीडर किया जाता है। तो दोस्तों मैंने कोशिश करी इस video के अंदर आपको प्रैक्टिकली थ्योरिकल दोनों तरीके से आंसर देने की, ताकि अगर आपसे कभी इंटरव्यू में पूछ लिया जाए तो आप बिना हिचकिचाए पूरे अच्छे तरीके से जवाब दे पाओ। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये video आपको पसंद आया होगा। आपको आज का ये video कैसा लगा प्लीज इसे एक लाइक और एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।